Hello everyone, welcome back to the channel So दोस्तों, budget level का smartwatch market यानि कि अंडर 2000 रुपीज एक बहुत बड़ा market है और इस वाले budget range में इतने सारे smartwatch आपको देखने को मिल जाएंगे जिससे आप confused हो सकते हैं ऐसे में boat ने एक नया smartwatch launch किया है जिसका नाम है boat wave light बहुत recently ये launch हुआ है तो आज की इस वीडियो में हम इसी smartwatch के बारे में पूरा detail में बात करने वाले हैं कि क्यासा है ये smartwatch, क्या है इसके specification और सबसे important किस price में ये आपको मिलने वाला है वैसे तो आपने पहले सुनी लिया कि budget level का smartwatch है तो ये smartwatch definitely under 2000 रुपीज आपको मिलेगा वीडियो काफी जादा useful है तो इस वीडियो का आप लास तक जरूर देखिएगा अगर आप एक budget level वाला smartwatch purchase करने का सोच रहे हैं साथ मेगर आप इस तरह के अच्छे-च्छे product deals and offers में interest रखते हैं हर दिन नए-च्छे products purchase करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल में हमें follow कर लीजिए हम वहाँ पर आपके लिए हर दिन अच्छे-च्छे product deals and offers लाते रहते हैं So let's get straight to the video So दोस्तों आप देख सकते हैं ये है smartwatch देखने में बहुत ही amazing लग रहा है square shape के display के साथ आता है तो अगर आपको ऐसा smartwatch पसंद है जिसमें square shape का display हो तो ये smartwatch आपको definitely पसंद आने वाला है साथ में अगर color options की बात की जाए तो तीन color options है एक first है ये थोड़ा सा brown या फिर maroonish color आप बोल सकते हैं उसके साथ ही blue and black color तीनों ही color बहुत अच्छे लग रहे हैं देखने में लेकिन अगर मेरे personal choice की बात की जाए तो मुझे ये brown color बहुत ही amazing लग रहा है तो तीनों में से कौन सा color आपको पसंद आया हमें comment section में जरूर बताईएगा अगर pricing की बात की जाए तो ये under 2000 रूपीज यानि की 1999 रूपीज में मिलेगा इसका based by link मैंने description में दे रखा है तो आप first link क्लिक करके इसे directly purchase कर सकते हैं तो अब आजाते हैं features की उपर और एक एक करके सारे features की उपर बात करते हैं तो इसमें मिलता है 1.69 इंच का IPS display square shape वाला display है और इस price में आपको AMOLED display नहीं मिलने वाला है जैसा कि मैंने पहले एक smart watch का unboxing किया था जो था firebolt का thunder smart watch 5000 रुपए का smart watch है मैंने personally उसे purchase किया है बहुत ही amazing smart watch है उसमें AMOLED round shape वाला display मिलता है लेकिन ये एक budget लेवाल वाला smart watch है तो इसमें ये square shape वाला आपको IPS panel देखने को मिलेगा अगर इस display के brightness की बात की जाए तो इसमें मिलता है 550 nits का brightness तो आप direct sunlight में इसे आराम से use कर पाईएगा आपको कोई भी problem नहीं होने वाली है काभी vibrant colors है और जो brightness है वो बहुत ही अच्छा है जिसकी वजह से जो visual experience है वो amazing मिलता है और visuals की बात होई रही है तो हम आपको बता दे इसमें दिया हुआ है 160 degree का viewing angle 70% RGB color gamut के साथ तो अच्छा display है और आपको इसे use करने में मजा आने वाला है इसके साथ ही ये smart watch काफी जादा lightweight है सिर्फ 44.8 grams का है आपको कोई भी discomfort नहीं होने वाला है अगर आप इस smart watch को लंबे time के लिए पहन के रखते हैं तो इसके साथ अगर sports mode की बात की जाए तो 10 sports mode दिये हुए है तो ठीक है इस price के इसाब से 10 sports mode बहुत होते हैं और सायद ही आप सारे sports mode को use कीजेगा लेकिन अगर आपको professional sports mode चाहिए तो आप दूसरे smart watch के साथ जा सकते हैं लेकिन अगर आप budget level का ये smart watch purchase कर रहे हैं तो इसमें 10 sports mode दिये हुए हैं तो अब आ जाते हैं battery के उपर तो इसमें company ने दिया है 240 image की battery जिसमें company claim कर रही है कि 7 days के आसपास आपको battery backup मिलने वाला है लेकिन ये totally आपके uses के उपर depend करता है कि कैसे आप एक smart watch को use करते हैं साथ में इसमें सारे trackings दिये गए हैं like 24x7 heart rate tracking sleep monitor, spo2 monitor, accelerometer, xyroscope sensors तो basic level के सारे sensors इस वाले smart watch में मिल जाएंगे इसके अलावा इसमें दिया हुआ है Bluetooth 5.0 तो connectivity अच्छी मिलने वाली है इसके साथ ही ये smart watch support करता है Google Fit and Apple Health तो ये smart watch दोनों iOS and Android में compatible है तो आप आराम से दोनों devices पे इस smart watch को connect करके use कर सकते हैं साथ में इसमें दिया हुआ है smart notification का support यानि कि आपके text, आपके सारे social media platform और आपके calls का notification आपके smart watch में ही आपको मिल जाएगा तो बहुत ज़्यादा convenient feature होता है smart notification का लेकिन आप इस smart watch में call pick नहीं कर पाईएगा सिर्फ call cut कर सकते हैं तो notification वाला feature है और इस price bracket में आपको BT calling का feature तो नहीं मिलने वाला है इसके साथ ही 100 plus watch faces दिये हुए है और आप और भी watch faces डाउनलोड कर सकते हैं बोट के wearable app से जी हाँ आपको इस smart watch के साथ दिया हुआ है बोट का नया wearable app का support जिसकी मदद से आप इस smart watch को fully customize कर सकते हैं तो धेर सारे watch faces दिये हुए हैं तो आप हर दिन अपने choice के साबसे नए नए watch faces लगा सकते हैं तो overall देखा जाए तो 1,999 रुपीज में बिलकुल value for money product है क्योंकि basic level के सारे ही features दिये हुए हैं लेकिन अगर आप market में देखिएगा तो इसके competition में इसी तरह के feature वाले smart watch available है थोड़ा बहुत उपर नीचे आपको features देखने को मिलेंगे तो अगर आपका budget 2000 रुपए है तो आप इस board के नए wave light smart watch के साथ जा सकते हैं अच्छा smart watch है मेरी तरब से तो highly recommended है इसका best by link मैंने description में दे रखा है तो आप चाहें तो वहाँ से इसे directly purchase कर सकते हैं आपको सबसे पहले मिलती रहे आपको सबस्ट GoPro कम тобuten आपको सबस Under 2788 के आपको सबस्टक्वा proud आपको कर दो crestादी तो कर सकते हैं को आपको सकते हैं